Hello friends, myself Dr. Sachin Goswami and I welcome you on my YouTube channel Dr. Sachin Goswami's English Classes. दोस्तो आज का जो हमारा topic है वो है The Patriot. Patriot जो यह poem है यह Nisim Ezekiel की लिखी हुई poem है और Nisim Ezekiel को जैसी कि आप जानते हैं कि Nisim Ezekiel was born on 1924 और एक Indian Jewish community के poet है, इनको बेन Israel community के poet के रुपे भी जाना जाता है दोस्तो और he is known as the father of post-independence Indian verse in English ध्यान रख लेना, question आता है exam में कि who is the father of post-independence Indian verse in English your answer will be Nisim Ezekiel, आपका answer होगा Nisim Ezekiel और दोस्तो इनको साहित्य Academy Award भी मिल चुका है 1983 में और इसके साथ-साथ Padamshree Award से भी इनको सम्मानित किया रा चुका है 1988 में अब हम बात करेंगे इनकी poem The Patriot की जो ये poem Patriot है जैसे की नाम से ही आपको नजर आ रहा होगा कि ये पूरे तरह से एक तरह से devotion को represent करती है एक तरह से देशभक्ती को दरसाती है और इनका जो एक प्रेम है और किसके लिए अपने country के लिए उस चीज को ये जो poem है ये represent करती है और इसके साथ सा दोस्तों ये इस poem में ये भी कहना चाते है निसे musical जो foreign things है जिनको हम adopt कर रहे हैं उनको ये एक तरह से उन पर ये strike करती हुई ये कवीता है जिसका नाम है The Patriot तो उम्मीद है कि आपको इतना clear हो गया होगा अब हम बात करते हैं कि ये जो poem है इसमें क्या है फिर हम इसके line to line की तरफ भी बढ़ेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि इस poem में है क्या दोस्तो ये जो poem Patriot है इसमें जो point है बात करते हैं peace की peace और non-violence की और जो गांधियन philosophy है उसकी बात करते हैं दोस्तो ये question आ जाता है कि which of the following poems of Nisim Ezekiel deals with गांधियन philosophy कि इन में से कौन सी poem है Nisim Ezekiel की जो गांधियन philosophy से deal करती है तो आपका answer क्यों होगा आपका answer होगा The Patriot इनकी जो poem है Patriot वो गांधियन philosophy से deal करती है और इस poem में जो ये Nisim Ezekiel है ये इस बारे में बात करते हैं कि समाज में आजकल चारों सरफ से बटे हुए हैं लोग और वो आपस में लड़ रहे हैं जगड़ रहे हैं और इसके साथ साथ वो ये बात करते हैं कि उनके अंदर जरासी भी एक sense of humor जिसको हम कह सकते हैं वो चीज उनके अंदर जरासी भी नहीं है और जो non-violence है non-violence पूरी तरह से जिसको हम बोलते हैं हिंसा वो पूरी तरह से यहाँ पर आ चुकी है फैल चुकी है हिंसा फैल चुकी है और हम जो adopt कर रहे हैं किस चीज को adopt कर रहे हैं हम foreign civilization को adopt कर रहे हैं हम English जो culture है उसको adopt कर रहे हैं और कहीं ना कहीं हम neglect करते जा रहे है हैं किसको neglect करते जा रहे हैं हम neglect करते जा रहे हैं जो हमारी इंडियन culture इंडियन traditions इंडियन values हैं उनको हमने पूरी तरह से एक तरह से नकार दिया है और यहां पर इसमें एक incident आपको और देखने को पर जो है एक पत्थर फैक कर मारा था तो उससे भी वह मतलब उनको बहुत जादा यह चीज हर्ट हुई कि किस प्रकार से हमारे देश के जो महान लोग हैं उनके साथ ही इतना दुर्वेवार यहां पर किया जा रहा है और इवन वह English को मौक मतलब उनको मौक करने के लिए मौकरी करते हुए करते हैं कि रॉमन्स कंट्रिमन फ्रेंट्स व्मांस कंट्रीमर्न और दोस्तो यह लाइन्स आपको याद होंगी यह लाइन्स अपåर होती है निसम इजिकल इस poem में ज़्यादा जोर डालते हैं तो दूस्तो इतना आपको समझ में आ गया होगा कि यह poem अलब किस वारे में है तो अब हम स्टार्ट करेंगे line to line explanation of the poem क्योंकि line to line समझने से पहले हम उसका theme पता होना चाहिए कि वास्तम में है क्या इस poem के अंदर तो स्टार्ट करते हैं the poem the patriot I am standing for peace and non-violence यहाँ पर जो point है point यह कहते है I am standing for peace and non-violence मैं खड़ा हुआ हूँ एक आवाज उठा रहा हूँ किस चीज के लिए शान्ती के लिए और अहिंसा के लिए non-violence अहिंसा की बात हूँ करते हैं तो वो यह कहते हैं कि मैं आवाज उठाता हूँ किस के लिए शान्ती के लिए और अहिंसा के लिए why world is fighting fighting वो यह कहते हैं कि जो संसार है यह जो दुनिया है यह क्यों समय व्यर्थ कर रहा है अपना लडने में और केवल एकमात्र लडने में fighting and fighting यह emphasis किया है repetition इस विज़े से है क्योंकि जो डाल कर बोला है उन्होंने fighting, fighting और जो संसार के सभी लोग है वो महत्मा गांधी को क्यों follow नहीं कर रहे हैं क्योंकि महत्मा गांधी truth or non-violence के लिए जाने जाते हैं तो यहाँ पर गांधियन philosophy से काफी influence दिखाई पड़ते हैं कौन? Nisimizical और यह question आ जाता है exam में कि which of the following poems deals with the Gandian philosophy तो आपका answer यही होगा The Patriot by Nisimizical और वो यह कहते हैं I am simply not understanding मैं यह चीज़ समझ में नहीं पा रहा हूँ कि महत्मा गांधी को लोग follow क्यों नहीं कर रहे हैं Ancient Indian wisdom is 100% correct और जो हमारी प्राचीन भारतिये wisdom है वो 100% correct है I should say even 200% correct मैं तो मानता हूँ कि हमारी जो old traditions है old values है वो 200% correct है ऐसा Nisimizical कहते है but modern generation is neglecting too much going for fashion and foreign thing लेकिन जो modern generation है वो क्या कर रहे है वो सभी चीज़ों को नकार रही है हमारी old values को old traditions को सब को नकार रही है ठीक है और इसके साथ-साथ वो यह कहते हैं कि वो adopt कर रहे है किस चीज़ को fashion को और foreign things को जो हमारी generation है वो adopt कर रहे है दोस्तो ये lines हमें remind कराती है गांधी जी का जो हिंद स्वाराज है गांधी जी का हिंद स्वाराज आपने पढ़ा होगा तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि गांधी जी किस प्रकार से जो भारतिये चीज़े हैं उनको बढ़ावा देते हैं और इसके साथ-साथ वो non-violence को भी बढ़ावा देते हैं और यहाँ पर वही philosophy हमें देखने को मिल रही है निसिम इजी किल के द्वारा अब वो क्या कहते हैं दोस्तो Other day I am reading newspaper एक दिन जब मैं newspaper मैंने पढ़ा Everyday I am reading Times of India to improve my English language और वो यह कहते हैं कि मैं हर दिन वैसे Times of India पढ़ता हूँ क्यों पढ़ता हूँ अपनी language को improve करने के लिए English language को improve करने के लिए English language improve करना गलत नहीं है बट गलत है English values को follow करना English traditions को follow करना How one gonna follow through stone at Indian बहन कि कैसे कोई Indian बहन पर जो है वो क्या कर सकता है इंद्रा बहन पर क्या कर सकता है पत्थर फैक सकता है इंद्रा बहन इंद्रा गांधी की बात हो रही कि इंद्रा गांधी के उपर किसी ने पत्थर फैका और उसकी news अख़बार में आई और किस newspaper में Times of India में आई Must be student unrest fellow वो कोई हो सकता है एक कोई student ही होगा जिसने ऐसा किया होगा I'm thinking मुझे लगता है Friends, Romans, Countrymen I'm saying to myself Land me the years और वो ये खुद से कहते हों पुकारते हैं Friends, Romans, Countrymen दोस्तों ये lines जैसे कि मैं आपको बताया था भी थोड़े देर पहले जब मैं आपको समरी बता रहा था तो ये lines जो है वो English culture को represent कर रही है और क्योंकि जूलियस सीजर से ली गई lines है और यहाँ पर इन lines को क्यों use किया है उन्होंने As a mockery उन्होंने use किया है दोस्तों Nisimisical ने इन lines को Friends, Romans, Countrymen, Question आ जाता है exam में कि जब वो Indian उसको बढ़ावा दे रहे है ठीक है तो यहाँ पर AI lines क्यों आती है तो आप as mockery इसका use करेंगे Lend me the years, everything is coming Regeneration, Rumineration and Contraptions तो वो कहते हैं कि हर चीज आ रही है क्या आ रहा है? Regeneration हमें देखने को मिल रहा है Rumineration हमें देखने को मिल रहा है और contraception हमें देखने को मिल रहा है Be patiently brothers and sisters और वो कहते हैं कि be patient पतलब patience रखो brother and sister सभी को कहते हैं You want one glass lassi? Very good for digestion With little salt, lovely drink Better than wine क्या तुम्हें चाहिए एक glass lassi? यह हमारी Indian drink है दूस्तो लस्ती की बात हम कर रहे हैं हापर तो वो कहते हैं कि digestion के लिए लस्ती बहुत अच्छी होती है और with little salt थोड़े से salt के साथ lovely drink लगेगी better than wine और यह मैं कहता हूँ कि वो wine से कहीं ज़्यादा अच्छी है जो हमारी लस्ती है Note that I am ever testing the wine और यह नहीं कि मैंने कभी wine को test किया I am total teetotler completely total but I say wine is for the drunkards only और वो यह कहते हैं मैं कूर रूप से teetotler हूँ और जो wine है न वो किस के लिए है वो केवल और केवल drunkards के लिए है What do you think of prospects of world peace तुमें क्या लगता है सांसार की शांती को लेकर तुम क्या सोचते हो पाकिस्तान behaving like this एक तरफ देखिए हमारा जो पडोसी देश है मुल्क है पाकिस्तान वो कितना बुरा वहवार कर रहा है चाइना behaving like that और दूसरी तरफ चाइना भी भाज नहीं आ रहा है It is making me really sad I am telling you इससे मुझे बहुत दुख होता है ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ और वास्तम में इससे मुझे बहुत ज़्यादा ये एक तरह से मतलब एक harassment होती है इस चीज को लेकर All men are brothers No, in India also Gujaratis Maharashtrians Hindi walas, all brothers हमारे इंडिया में सभी लोग रहते हैं हमारे गुजराती रहते हैं Maharashtrians रहते हैं, Hindi walas रहते हैं Hindi बोलने वाले और सभी भाई है, सभी एक साथ है Thus some are having funny habits और लेकिन फिर भी कुछ लोगों में क्या है Funny habits है Still you tolerate me लेकिन फिर भी तुम मुझे Tolerate करते हो तो ये दोस्तो ये जो poem है Nisimizikil की तो कुल मिलाकर ये इनके जो है patriotism को represent करती है और इसके साथ-साथ traditions, English values, English fashion को reject करने के लिए एक message एक appeal है यहाँ पर Nisimizikil की उमीद दोस्तो आपको अच्छी तरह से समझ में आई होगी अगर दोस्तो आपको ये poem समझ में आई हो तो प्लीज वीडियो को like जरूर करना और इसके साथ-साथ share और comment करना भी ना भूलना और मुझे ये भी बताना कि आपको ये कविता, ये poem कैसे लगी और मेरी other videos कैसे लगती है और दोस्तो अगर जो आप हमारी paid classes का हिस्सा बनना चाहते हैं तो भी आप जो है मुझे contact कर सकते हैं मेरा number में आपको बता देता हूं एक बार जिसको मेरा number मालूम नहीं है 9756055255 9756055255 आप इस number पर मुझे contact कर सकते हैं UPTGT English, UPPGT और या फिर आप Junior Teacher की तियारी कर रहे हैं GIC की तियारी कर रहे हैं किसी में भी आप तियारी कर रहे हैं तो आप हमारे course का हिस्सा बन सकते हैं आप जो recorded mode की classes हैं उनको लेना चाहते हैं तो आप को नहीं ले सकते हैं आप जो है हमारे online session का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप उसे भी attend कर सकते हैं तो that's your choice कि आप किस प्रकार से course को join करते हैं और दोस्तों और जो हमारा TGT English का जो course है TGT PGT का उसमें साथ में हम notes भी provide कर रहे हैं और other courses में भी जो timely आपको PDF भेज दी जाती है और इसके साथ साथ दोस्तों जो मेरा वाट्सप चैनल जो मेरा sorry टेलिग्राम चैनल है उसका भी link में हाँ पर description box में share कर दूँगा तो आप उसको भी join करें क्योंकि उस पर भी आपको काफी चीज़ें मिलती रहेंगी timely आपको update होता रहेगा और कुछ नई वीडियो कुछ नए जो PDF हैं वो भी आपको मिलते रहेंगे Thank you very much Yours Dr. Sitchin Goswami